जो की जब बोलते हैं तो दुनिया सुनती है देश की अंदा तालिया पयाती है लेकिन विपक्ष गालिया फरसाती है यहाँ बात हो रही है देश के पधान मंतिर नरइनUD मोदी जी की सर, विपक्षी जिस परकार से गालिया दे रहे हैं, महिने शंकर रही है, इक बार फिर से 2017 का बैयान को रिट्रेट कर रहे हैं, खड़गे साथ हासी की बात करते हैं, पूरी गालियों की डिक्षेनर ही है, दुनिया में समान मिलता है, इन दोनों परिस्थितियों कैसे देखते ने जो अबुत्पुर ममद्दान किया है इसके लिए मैं मद्दाताओं का अभार व्यक्त करता हूं लोग तंत्र की ये सही ताकत हैं और जैसे जैसे एक एक चरण आगे बढ़ते गए तो सुरू के तीन चरण में उनकी गाली के निशाने पर अकेला मोदी था तीन चरण के बाद उनकी गालियों का फोकस थोड़ा डिवाइड हुआ पचास प्रतिशत गाली मोदी को और पचास प्रतिशत गाली EVM मशीन को गई उसके बाद पांचवा चरण हुआ तो पांचवा चरण के बाद उनको और मुसीबत हो गई तो उन्होंने फिर अपना स्ट स्राइटेजी बदल दी इसके बाद उन्होंने वन्थड गालिया मोदी को वन्थड गाली इविए मशीन को और वन्थड गाली इलेक्शन कमिशन को याने उन्होंने एक प्रकार से पराजय के लिए बहाने डून्डने का ग्राउंड बना रहे हैं निराशा है न वो महागरबंदन कर पाए न वो एजंडा सैट कर पाए न विकास के मुद्दों पर चर्चा करने की ताकत है और इसलिए जूर बोलना गाली देना यही उनका कारोबार है और लोकतंत्र में ताली भी मिले गाली भी मिले दोनों का अपना महत्वा है लोकतंत्र में मेरी सद्दा होने के कारण मैं ताली को भी उसी रूप में देखता हूँ गाली को भी उसी दिखता हूँ लेकिन देश वाचियों ने गाली देने वालों के इस वहवार को लोकतंत्र के अनुकुल है या नहीं उनकी ये निराशा जिन शब्दों में प्रगट हो रही है वो शोभा देता है का ये देश के लिए सोच रहे का विश्य है बंगाल में बड़ी विश्यत्री स्थी देख रही है वहां के मुख्यमंतरी आप से बदला की बात कहती है थपर बारने की बात कहती है आज अमिश शाह के रोडशो पे हमला हुआ को यह कार्टून बना दे रहा है तो उसके लिए जेल में राम का नारा लगाई है और मुख्य भाई के रोडशो के साथ क्या हुआ है जब मंच से नीचे उतनुगा तो साहिद मुझे जानकारी मिलेगी लेकिन जब मैं मंच पर आया था तम मुझे पता चला था कि रोडशो बहुत आन-बान-शान के साथ शुरू हुआ था उसमें रुकावटे डालने के लिए आज से पिछले एक साल से वहाँ पर लोक तंत्र का गला गौण दिया गया है पंचायतों के चुना हुए आप हैरान हो जाएंगे जम्मू कश्मीर में पंचायतों के चुना हुए एक भी हिल्जा की गटा नहीं गटी पसिम मंगाल में पंचायतों के चुना हुए हत्याओं का दोर अपने घर वापिस नहीं लोट पाए इतना जुल्म किया गया लोग सभा के चुनाव गोशित होने से पहले भारतिये जनता पार्टी के बिन बिन राज्यों के मुक्हमंत्री पस्चिम मंगाल की जनता के सामने बाच्चित करने के लिए जाते थे सभाएं करने के लिए जाते हमारे देश के चुने हुए मुक्हमंत्रियों के हैलिकॉप्टर लेंड नहीं होने दिये गए ये बात पस्चिम मंगाल भारतिये जनता पार्टी ने बार बार उठाई लेकिन मिडिया का क्या प्रॉब्लम है वो अभी तक मैं समझ नहीं पाया हूँ इन सारी चीजों जों म ये टीम्सी के लोगों ने ममता के साथियों ने निराशा की गर्थ में डूमने के कारण पराजे सामने देखने के कारण गुसे में आकर पिछले 3-4-5 दिन से मिडिया को मारना शुरू किया उसके बाद ही बात बहार आने लगी है और सवाल बीजेपी का और टीम्सी का नही यह पूरा मसला बंगाल की जनता और बंगाल की सरकार के बीच का है बंगाल की जनता बंगाल सरकार के रवये से नाराज है उसके जुल्म से नाराज है और लोग तांतरिक तरीके से वो अपना फैसला सुनाना चाहती है उसको रोकने का TMC का प्रयास है देश में एक व्यापक चर्चा होना बहुत जरूरी है कि क्या फैटल स्ट्रक्चर का इस प्रकार से मजाक उड़ा दिया जाएगा क्या आपने इस प्रकार की वीम के आधार पर भारत के समिधान को टुक्डे-टुक्डे कर दिये जाएंगे यह बहुत बड़ी चिंता का विशह है मुद्दा केंद् राज्य सरकार का नहीं है कृपा करके उसको उस दिख्षा में ले जाकरके ममता दीजी को बचाने का पाप मत कीजिए पहां साल पहले जो पोलिटकल नेरेटिव जलता था उसमें तुष्टिकरन, टोपी, इस्तार पाटीन सब्चियों की ज़्यादा चर्चा होती थी आप सबको यह अपना गोतर बता रहा है, जन्यू दिखा रहा है, मंदिर जा रहा है, क्या आपको सबका साथ, सबका विगास का जो मंदर देते हैं, पोलिटकल नेरेटिव को वहां पे लेकर है कोई सद्धा पुरवक अपने अपने इष्ट देवतावत की पुजा करे, आस्ता रखे, उसमें कुछ भी गलत नहीं है, और नहीं मैं इसके आलोच न करता हूँ, लेकिन सीजनल अगर कारोबार होता है, कि चुनाव आए तो उसके कुछ समय पहले करना, यहाँ पर करता हूँ, ड्रामे बाजी से देश चलता नहीं है, अब अपने पुरसकार के धनराशी दे देते हैं, अमामी गंगे को वेतल का बचाहिसा भी देश कल्यान में, दूसरी तलब दिखता है कि कैसे सहर सपाटे के लिए शिप का इस्तेमाल होता है, कोई लंदन में डिरेक्ट कि अब अनेक चैनल्स हो गए हैं, बहुत रास्ते हो गए हैं, वो पहले की तरह लूटियन मीडिया जो परोसे उसी के भरोसे उसकी जिंदगी नहीं है, अब उसको दूद का दूद और पानी का पानी पूरी तरह समझाता है, और उसी के कारण ये कभी 400 पर से 40 पर आ गए है इसी के कारण इनकी कुछ पारटियां जो सिरफ बहुशवादी, सिरफ एश्वा आराम करने वाली पारटिया जिनकी पारलमेंट में जीरो सिंख्या हो गई थी, तो हिंदुस्तान की जनता सच्चाई को स्विकार करती है, देश के लिए कमिटमेंट को स्विकार करती है, भा अब देश इस दोक्यवाजी को स्विकार नहीं करेगा और इसलिए देश मेहनत को इमानदारी को देश के लिए समर्पन को इन मुद्दों को लेकर के भी भारतिय जनता पार्टी के प्रती आकर्शित हुई है अब देश नहीं के बहुत चर्चा हो रही है एक मामला अगर देखा जाए परिवाद वाद का तो उसमें लगता है कि आपने अन्याई कि अपने परिवार के साथ कि आप इतने कम्टिटिव नेचर के हैं यह कम्टिशन नहीं होता कि कैसे वहां पे गांधी परिवार के साथ सोनिया राहूल प्रियंका और आप तो उनके बच्चे भी दिख रहे हैं रोड शो में फ्रेंट पर दिख रहे थे इस मामले में कम्टिशन करने कमन नहीं करता है मेरा मुद्दा किसका परिवार क्या करता है वो है ही नहीं मुझे तो बाबा साब आमबेड करने जो कहा अधाया थे लोग तंटर में आस्था रखने वालों ने वह उश्वाद परिवार वांध से लोग तंटर को बचाने के लिए जाक्रूक रहना पड़ेगा, ये बाबा साब आमेडकर का संदेश हैं, जहां Τक मेरा सवाल है, मैंने जो रास्ता चुना है, वो मेरा रास्ता है, मैंने चाहता हूँ मेरे रास्ते पर सब चले, यह तो लोगतंद्र हो नहीं सकता, लेकिन जो जो रास्ते पर जो लोग चलते हैं देश उनको सत्य और इमानदारी के तराजू पर तो ले क्या वो वह उस्वाद वाला रास्ता सही है कि मोधी का समर्पन वाला रास्ता सही है देश टाय करे मैं अपने आपको कोई सर्टिपिकर देने के लिए खुद को योगे नहीं मानता दोजाशोदर में सवाल यह है कि स्वस्ता लोग तंत्र के लिए जातिवाद वाशावाद प्रांतवाद संप्रदायवाद यह जितने डाइलूट हो उतना लोग तंत्र मजबूत होगा जातिवाद खतम होता है तो अच्छी चीज लेकिन कुछ लोगों को उससे परिशानी हो रही है कि आजकल जातिवाद खतम हो रहा है यह और वो भी अपने आपको बड़ा विद्वान बनाने वाले मानने वाले लोग लेख लिख रहे हैं यह तो बड़े दुर्भागी बात है जहां तक मोडेल का सवाल है मैं मानता हू कि हर शहर का अपना मोडेल होता है बनारस का मोडेल चंडीगर में फिट करना उचित नहीं होगा चंडीगर का मोडेल रोतक में फिट करना उचित नहीं होगा हर शहर की अपनी विशेश्ता होती है उसकी आवशकता है उसकी पोटेंशल और उसके रिसोर्से इन सब को जोड करके model त्यार करने चाहिए लेकिन इरादा जनहीत होना चाहिए इरादा sustainable development होना चाहिए इरादा 21 सदी के global benchmark के अनुकुल development का होना चाहिए बनारस ने कोशिश की है बनारस के नागरी को ने सहयोग दिया है विपक्ष कानेता अगर जब क्या बोलते हैं क्या करते हैं इंस्वचियों पर अपने बोलने से अपने काम करने करने जो करते हैं जो सवाल आप मुझे पूछ रहे हैं उनको पूछ लेकिन मैं एक संग्रण का कारकरता रहा हूं लंबे अर्शे तक मुख्यमंत्री रहा हूं दूर दूर से भी कोई आवाज सुनाई देती है तो सरकार के रूप में हर आवाज को गंभीर लेना चाहिए और लोगतंत्र में सरकार की जिम्मेवारी है किसी मेरा तो नियम था गु तो मैं अकबार को गाली नहीं देता था मैं डिपांट्मेंट को कहता था अकबार वाले का अभीने देन करो गड़ा खोज करके लिया आया अब अपना काम है गड़ा पूरा करो तो सरकार की आलोचना कि लोगतंत्र के लिए बहुत आवश्यक है क्रिटिसिजम ये डेमोक्र करनी पड़ती है, रिशर्च करनी पड़ती है, चीजें खोज करके लानी पड़ती है जो जूठ है वो निकाल देना पड़ता है सचके आधार पे चलना पड़ता है ये काम कोई करता नहीं और सिरफ एलि़ेस्ज करते हैं एलीकेशन से लोकतंत्र को बहुत नुख्षान होता है, क्रिटीसिजम से लोकतंत्र को बहुत फायदा होता है, और इसलिए मैं तो चाहूँगा कि देश में क्रिटीसिजम बढ़ना चाहिए, भरपूर क्रिटीसिजम होना चाहिए, मेरा भी भरपूर क्रिटीसिजम होना चाह क्रिटीसिजम लोक तंत्र का एसंस है अखिर में सवाल 23 मई को कैसे नतीजे देख रहे हैं दो संदर में तो उत्रपदेश बंगाल उडिसा क्या यह आपको नतीजे मनमाफिक देंगे और क्योंकि बहुत सारे पॉलिटिकल पंडित का यह कहना है कि क्योंकि पिछली बार ही बह अगर नए सहयोगी इंडिये प्लस होता है तो क्या इसके लिए स्वागत करेंगे कश्मीर से कन्या कुमारी कच्छ से कामरूप हिंदुस्तान के हर कौने में अभूत पुर्व प्रो इंकम्मन से बेव चलना है भारतिय जनता पार्टी अभूत पूर्व विजय प्राप्त क करेंगे अब भूत पूर्व मार्जिन से बिजय प्राप्त करेंगे भारतिय जनता पार्टी के साथ ही एंडिये के लोग भी पहले से जादा सीट जीत करके आएंगे तीसरी बात 2014 में कुछ इलाके थे जहां हम कम थे उन इलाकों में भी हम पूरी ताकत के साथ उपरेंगे मतलब यह हुआ हिंदुस्तान के हर कौने में हिंदुस्तान के हर दिल में सिर्फ कमल ही कमल एंडिय ही एंडिये बीजेपी ही बीजेपी यह नजर आएगा बहुत बहुत धन्यवा तो यह था होने साथ देश के परजाल मंती नरेंद मोडी जो की चंतवी पहुnsके हैं और सामने या भेट देखें तो लगातार परजान मंती नरेंद मोडी का अभिवादम करने के लिए लोग वहां पर खड़े हैं और परजान मंती